अब बस अब करें,
हम्म दक्षराज सिंह, फिर से स्वागत है आपका एक वीडियो में।
सही है।
ये आपकी तीसरी Ghodi हो गई।
हाँ, ये मेरी थर्ड जो मेयर है, इसका नाम चैम्प है।
ओके, चैम्प।
हाँ
अच्छा अच्छा नाम है, इंग्लिश नाम है चैम्प तो। कोई फेवरेट?
हाँ, चैम्प। रीज़न नहीं, इसका रीज़न ये है कि पहले जब लाया था ना तो इसका नाम उन्होंने चंपी रख रखा था, तो मेरे को इतना मज़ा नहीं आया, मैंने सोचा यार कुछ चैम्प कर दे रहे हैं, ठीक।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा, मतलब चंपी रख रखा था नाम।
हाँ, अब क्या सुनती भी है और नाम भी चेंज हो गया,
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। चैम्प शॉर्टकट में चैम्प रख दिया।
चैम्प शॉर्टकट में चैम्प कर।
हम्म, बिल्कुल अच्छा नाम रखा है। ये बच्चा इसी का है क्या?
बिल्कुल, ये बच्चा इसी का है।
अभी कितने दिन का है ये?
आज एग्जैक्ट हो गया पैंतालीस दिन का, फोर्टी फाइव डेज।
अच्छा, पैंतालीस दिन का हो गया ये।
हाँ,
और कौन से घोड़े का है ये बच्चा?
ये जो घोड़ा है सम्राट का है, ये बच्चा सम्राट का है।
अच्छा, सम सम्राट कौन सा?
सम्राट हमारे भंवर सिंह जी पीपाड़ा है, उनके पास घोड़ा है, तो काले कांटे का बेटा है।
ओके। अच्छा, काले कांटे का बेटा है वो, तो ऑलमोस्ट काले कांटे का पोता हो गया ये।
हाँ, ये काले कांटे का पोता हो गया।
हम्म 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 हम्म
हाँ, तो जब काला कांटा आपको मालूम हो रणसी गांव में था, तब सम्राट की माँ की ब्रीडिंग हुई थी, then सम्राट वहाँ पे हुआ था।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा,
हाँ, रणसी गांव से दस किलोमीटर का फासला है यहाँ से।
मतलब रणसी गांव में था तभी ब्रीड हुआ था यहीं पे। अच्छा अच्छा, तो सम्राट अच्छा घोड़ा है मतलब कुल मिला के।
बहुत अल्टीमेट स्टैलियन है आज के हिसाब से, मतलब जो फाइननेस दे रहा है ना बच्चों में, काफ़ी अच्छी फाइननेस और साइज़ भी दे रहा है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
ऐसी बात नहीं है कि घोड़ा सुंदरता के साथ साइज़ नहीं दे रहा, साइज़ भी दे रहा है और सुंदरता भी दे रहा है।
अच्छा। हम्म हम्म। मतलब परफेक्ट घोड़ा है एक तरह, अच्छे बच्चे प्रोड्यूस कर रहा है मतलब।
परफेक्ट बैलेंस, बिल्कुल। और काले कांटे का आप मान के चलिए one of the heaviest colt, heaviest बच्चा, सूम भारीपन, काफ़ी अच्छा बच्चा है।
अच्छा, वो वो वाला। हम्म हम्म हम्म। तो मतलब आपने भी वही घोड़ा चूज किया।
हाँ बिल्कुल, वही चूज़ करा because अच्छा घोड़ा है, उसकी माँ भी स्ट्रॉन्ग है।
हम्म। तो चूज करने का जैसे आपने इस Ghodi को देख के किया या कैसे, क्या मेंटेन?
हाँ हाँ हाँ, Ghodi टू Ghodi डिपेंड करता है। आज की डेट में उनको नहीं भरवाया because उसके साथ मैच नहीं करता।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, अब मैचिंग की बात आती है तो अपन सबसे पहले ये देखते हैं कि Ghodi की कमियों क्या है, Ghodi की कमियां जो घोड़ा सुधार सकता है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही है।
ठीक है, तो अब इस Ghodi में कमियां हैं कि जो ईयर्स हैं, ईयर्स में इतना मज़ा नहीं है।
हम्म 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 हम्म। इस Ghodi में।
हाँ, उस सम्राट के जो ईयर्स है सेम टू सेम आलीशान और काले कांटे वाले हैं, तो अब उससे बेस्ट तो कुछ मिल ही नहीं सकता, है ना।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल राइट बात है।
फिर Ghodi है थोड़ी छोटी और घोड़ा है पैंसठ का, ठीक है।
हम्म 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 हम्म। तो हाइट हाइट निकाल देगा।
हाँ, हाइट की कोई चिंता नहीं है।
हम्म हम्म।
अब फाइननेस की बात करते हैं तो Ghodi का मणिया बहुत पतला है, तो प्रॉपर मारवाड़ी, तो उसके अंदर अपने को प्लस पॉइंट मिल गया।
इसका। हम्म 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 हम्म।
यदि घोड़ा भारी भी होता है तो अपनी Ghodi सुधार देगी, ठीक है।
बिल्कुल सुधार देंगे।
और इसका स्ट्रक्चर टॉप लाइन काफ़ी अच्छी है, ठीक है, सूम तो इसके भी अच्छे हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
हाँ,
तो मतलब ऑलमोस्ट आपने Ghodi का देख के ही वो घोड़ा चूज़ किया मतलब।
हाँ हाँ बिल्कुल, वो देख के ही।
हम्म हम्म भाई अपनी Ghodi में जो कमी है वो घोड़ा पूरी कर देगा कुल मिला के।
हाँ हाँ हाँ, तो वो सुधारने के लिए। अब Ghodi में लेंथ कम थी, आप बच्चे की लेंथ देखिए, बच्चे की अल्टीमेट लेंथ है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल राइट बात है।
हाँ, तो उस हिसाब से अपन ने पूरा करा।
मतलब आपने सोच समझ के अगर ब्रीडिंग करवाई है इसकी, तो कॉमन सेंस है।
हाँ, कॉमन सेंस है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है।
आजकल लोग बाग क्या देखते नहीं चीज़ें, बहुत से लोग जानते ही नहीं है।
नहीं है। हाँ
बहुत से लोग तो क्या है, जैसे भाई मैं पैसे वाला हूँ तो इतना बड़ा घोड़ा दिखाऊंगा तो मेरे अच्छे बच्चे आएंगे, पर ये श्योरिटी थोड़ी ना है कि अच्छे बच्चे आएंगे।
हाँ हाँ, वो वो बात नहीं है, श्योरिटी नहीं है, वो बेकार भी आ सकता है अगर आप अच्छे।
हम्म वो तो अपनी Ghodi पर डिपेंड रहता है।
बहुत सिंपल सा काम है, बस आपको ये देखना है कमियां क्या है, उनको कौन सा घोड़ा सुधार देगा, बस।
बिल्कुल बिल्कुल राइट है। और जिन लोगों को पता ही नहीं है कि भाई अपनी Ghodi में क्या कमी है, वो हर कोई घोड़ा छुड़ा देते हैं।
हाँ
बहुत से ऐसे हैं कि चंबी Ghodi पे नुकरा ही छुड़ा देते हैं, क्या छुड़ा देते हैं।
हाँ हाँ, तो <laughs> तो वही तो बात होगी ना, नुकरा आया कहाँ से?
मैंने मैंने हाँ आएगा वो तो।
नुकरा तो साला था ही नहीं।
बस बस बिल्कुल राइट बात है आपकी।
हाँ, और नुकरा मारवाड़ी कंसिडर ही नहीं कर सकते, धूप में तो नुकरे की हालत खराब हो जाए, मारवाड़ी बना ही धूप के लिए।
बिल्कुल। और मार मारवाड़ी को कहीं भी रख लो भले आप।
हाँ, और आप कहते हो फिर नुकरे को मारवाड़ी में शामिल करो, अरे कैसे कर लें जब घोड़ा धूप में ही नहीं टिक सकता।
हाँ वही तो। <laughs> बहुत से बोलते हैं कि नुकरे भी मारवाड़ी में आते हैं।
कुछ ही नहीं है वो तो, देखिए आपको पता ही है, अभी नया नया है नुकरा, तो पता नहीं क्या मिक्स करा दे।
हम्म बिल्कुल सही बात है।
<laughs>
तो मतलब ब्रीडिंग कराने के लिए Ghodi को चूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है कुल मिला के।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है।
उनमें जो कमी है वो घोड़ा पूरी कर देगा।
हाँ, पूरा कमी पूरी कर देगा और पूरा तो उस हिसाब से आप ब्रीडिंग करें।
राइट बात। हम्म अच्छा, ये कितनी उम्र की है Ghodi?
Ghodi ये करीबन है अभी साढ़े पाँच साल की।
साढ़े पाँच साल की।
हाँ
अच्छा, तो साढ़े पाँच साल में ये पहला ही बच्चा है इसका?
बिल्कुल, ये पहला बच्चा दे दिया है इसने, फोर्टी फाइव डेज ओल्ड।
अच्छा, और क्या हाइट की होगी Ghodi?
Ghodi करीबन है साठ,
और पचकल्याण हो गई।
प्रॉपर पंच कल्याण, राइडिंग की बेस्ट।
राइडिंग की बेस्ट होगी Ghodi? राइडिंग की अच्छी।
कॉम्पैक्ट कॉम्पैक्ट घोड़ियों की खासियत ही है, जितनी छोटी Ghodi उतना ही ज़्यादा मतलब उसका अच्छी राइडिंग, अच्छा स्टेमिना और खूब अच्छी बढ़िया एक्टिवनेस।
अच्छा, अच्छी राइडिंग होगी उस पर। हम्म हम्म हम्म
ये चलती है तो इसका नेक कैरियर जितना ऐसा लगता है जैसे तिरसठ की Ghodi को फेल करें। जब ये गर्दन ऊपर करके राइडिंग में कराती है, काफ़ी अच्छी राइडिंग है।
हम्म हम्म। अच्छा दक्षराज जी, ये बच्चे अभी क्या नाम रखा है इसका?
इसका नाम है मस्टैंग।
मस्टैंग।
हाँ <laughs>
अच्छा, अच्छा नाम रखा। चैम्प का बेटा मस्टैंग हो गया। हाँ।
सैम का बेटा मस्टैंग हो गया।
हम्म, क्या मार्किंग आई है इसके?
आ, इसके सिर्फ ये स्टार और ये स्नाइप आया है।
अच्छा, नेक्स्ट पे।
मस्टैंग उधर देखो
अच्छा दक्षराज, जानना चाहूँगा, जैसे अभी ये बच्चा है आपके पास, अभी अगर इसको स्टेलियन बनाना हो, इसकी अच्छी परवरिश करनी हो तो कैसे क्या रहेगा इसका?
चारों तरफ से। हाँ हाँ हाँ, देखिए शुरुआत में तो पहली बात तो जो मेन नींव होती है मजबूत होनी चाहिए।
हम्म अच्छा।
अब माँ का दूध फुल दीजिए, है ना, जल्दी अलग नहीं करना चाहिए कि कहीं मैंने देखा है दो तीन महीनों में अलग कर देते हैं, तो वो इतना सही नहीं मानूंगा मैं।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो नींव मजबूत होएगी तो फिर माँ का दूध पिलाइए, शुरुआत में ऊपर से भी दूध पिलाइए, हल्दी मिला के पिलाइए, इम्यून स्ट्रांग हो जाएगा।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
हाँ प्रॉपर मतलब जो आप दे सकते हैं ना, जो देसी जो है वो हम तो वही देते हैं, हल्दी मिला हुआ दूध देते हैं, तो उससे अंदर से इम्यून स्ट्रांग होएगा, हड्डियाँ स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
हाँ जी,
तो जैसे जानना चाहूँगा, जैसे मान के चलो जैसे तीन चार महीने का बच्चा तो दूध पी लेता है, बहुत से क्या व्यापारी क्या करते हैं, तीन चार महीने का बच्चा होते हैं बेच देते हैं लोग बाग, और मैंने ऐसे ऐसे देखे हैं कि पंद्रह पंद्रह दिन के बच्चे बेच देते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बेच देते हैं।
तो वो ले जाने के बाद उसकी उनका क्या ट्रीटमेंट करे ऐसा कुछ जिससे वो बच्चा स्वस्थ रहे,
अब देखिए वो होड़ नहीं हो पाएगी जो माँ के दूध से हो पाएगी, फिर भी वो ऐसा है कि पल जाएगा बच्चा, जैसे तैसे हो जाएगा।
जो माँ के दूध से हो तो हो।
अब बच्चे को आप दूध पिला के उसका मोटापा तो ला सकते हैं, पर वो मजबूती नहीं रहेगी जो माँ के दूध से आती है।
हम्म हम्म बिल्कुल राइट बात है आपकी।
हाँ, नहीं तो ले जाने के बाद आप बकरी का दूध पिला दीजिए, थोड़ी बहुत उसकी कसर पूरी करेगा।
हम्म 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 हम्म।
हाँ, अब ये बच्चा है, हम तो इसको अब गाय का दूध पिलाते हैं ऊपर से।
अच्छा।
हाँ, दिन का तीन लीटर इसको ऊपर से ऊपर से दूध पिला देते हैं हल्दी मिला के। Then ये थोड़ा बहुत अपने आप ये हरा चारा थोड़ा थोड़ा खाता है, बिल्कुल खाता है, रिचका भी खाता है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, घास खाने लग जाता है। हम्म हम्म।
तो जो सॉफ्ट चीज़ें हैं वही अपने आप खाने लग गया।
अच्छा अच्छा। हम्म।
हाँ, थोड़ा बहुत।
तो अभी जैसे अभी ये फोर्टी फाइव डेज का है, तो ये अभी अभी और कितने टाइम दूध पिएगा ये?
हाँ, ये आप मान के चलिए, दूध तो जैसे जितना पिलाए उतना बढ़िया, छः महीने तक भी पिला दे। इसका बाप तो अट्ठारह महीने तक दूध पिया है माँ का।
अच्छा, सम्राट।
हाँ बिल्कुल, तभी वो ऐसा घोड़ा अभी बन रखा है, आप देखिए।
<laughs> बिल्कुल, जितना माँ का दूध मिलेगा उतना ही स्ट्रांग बनेगा बच्चा।
हाँ, वो घोड़ा वास्तव में आप देख लीजिए, कुछ सोलह सत्रह महीने इतना उसने दूध पिया माँ का, तो अब जाके वो ऐसा घोड़ा बन पाया है जो कि नाम करेगा।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल सही बात है।
हाँ
बच्चा भी सुंदर है ये।
बिल्कुल, आप देखिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी नेक, ऐसी नेक आती ही कहाँ है।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, अभी तो इतने से बच्चे में ये नेक दिख रही है, ये बड़ा होएगा तो आप देखिए क्या नेक बनेगी इसकी।
हम्म
नेक और फिर लेंथ देखिए, फिर ये जो स्ट्रक्चर है पूरा, ये घुमाव देखिए आप, ये कर्व जो है ना, ये खासियत है मारवाड़ी की।
हम्म बिल्कुल।
चौकोर नहीं है, चौकोर तो फरो ब्रीड भी आ जाता है, ये गोलाई में है पूरा बैरल और सब अच्छा है इसका।
हम्म सही है।
और साथ ही साथ साइज़ भी मिल गई हमें, साइज़ में कोई कमी नहीं है, सुंदरता के साथ में।
हम्म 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 हम्म,
पहले दिन ही ये बच्चा अपनी माँ के नीचे से नहीं निकल सकता था।
अच्छा अच्छा।
इसको दूध पीने में पहले ही, अभी जैसे गर्दन घुमा के पीता है तो तब भी इसको गर्दन ही घुमानी पड़ती है।
<laughs> अच्छा, पैदा हुआ तब भी गर्दन घुमानी पड़ती थी? हाँ।
हाँ, वो डायरेक्टली ऐसे आराम से नहीं पी पाता है, इसको थोड़ा नीचे पड़ती थी।
हम्म
<laughs>
बिल्कुल सही है।
कान अच्छा है यार इसकी डैम से खुद के, जो हम चाहते थे वही वही हमें चीज़ें मिल गई।
वो चीज़ मिल गई मतलब।
हाँ, जो कान में कमी थी बच्चे घोड़े ने सुधार दी।
पर पर अच्छी चीज़ वही ले सकता है जिनको नॉलेज हो,
अब देखिए वो तो ऐसा है कि ज़्यादा दिमाग की ज़रूरत ही नहीं थी।
जो ब्रीडिंग को समझता हो वही कर सकता है।
हाँ हाँ, वो एक कहावत है कि breeding is the profession of common, मतलब पीपल विद कॉमन सेंस।
हम्म हम्म।
हाँ, तो ब्रीडिंग वही अच्छी कर सकता है जिनके अंदर कॉमन सेंस है।
अच्छा अच्छा।
आज की डेट में ओशाना जो है, केलवा जो है, इतने नाम इसलिए कर रहे हैं because उन्होंने घोड़े अगर ब्रीड उन्होंने करी तो बहुत अच्छी करी है और वो सेंस से करी है।
बिल्कुल। अच्छे ब्रीड किए हैं उन्होंने।
तो अंधाधुंध ब्रीडिंग नहीं की, हाँ आने दो ये घोड़ा है आलीशान का घोड़ा है।
बिल्कुल बिल्कुल। ओनली सेलेक्टेड घोड़ियों पे ही ब्रीडिंग की है उन्होंने, तभी आज इतने अच्छे बच्चे और नाम है उनका।
आज की डेट में उन्होंने केलवा पे रुद्राक्ष पैदा हुआ, तो आप मैच करिए रुद्राक्ष को और तूफान को, सेम टू सेम लगते हैं, बस फ़र्क ये है कि तूफान कुछ साठ इकसठ का ही होगा और रुद्राक्ष अभी पैंसठ खड़ा है।
हम्म हम्म हम्म। सेम टू सेम लगते हैं।
तो वही है बेटरमेंट ऑफ the breed.
हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हाँ हाँ हाँ, सिर्फ हाइट ही सब कुछ नहीं है, साथ में आपको सब वो सुंदरता में भी जाना ज़रूरी है।
ब्रीडिंग को समझना बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले कराने से पहले ब्रीडिंग है चीज़। बिल्कुल।
गुड।
चलो thank you दक्षराज, बहुत अच्छी जानकारी दी ब्रीडिंग को लेकर आपने।